अब आइए बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज का दिन आपका काफी बेहतरीन है। आप क्या करें कि योजनाबद्ध तरीके से टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करें। आज आपको महान सफलता मिलते हुए दिख रही है। सरकार से, शासन सत्ता से आपको लाभ मिलेगा। जो आपकी दूरदर्शी योजनाएं हैं उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। सामाजिक प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। धन धान के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा और आज आपको अचानक धन मिलने से आपकी माली हालत अच्छी होगी। विद्यार्थियों के लिए कालखंड बहुत अच्छा है, खासतौर से खिलाड़ियों के लिए भी कालखंड अच्छा है। पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ा सा आपकी चिंता बढ़ सकती है, तो पत्नी के स्वास्थ्य पर ध्यान रखने की जरूरत है। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से में आके कोई काम ना करें। और उपाय क्या करना है, गौशाला में जा करके गाय को रोटी गुड़ खिलावें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है छह, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है सात। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है दो जुलाई 2024, दिन है मंगलवार, तिथि है एकादशी, नक्षत्र है भरणी, धृति योग है, बालवकरण है। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के छब्बीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के बाईस मिनट पर। आज चंद्रोदय होगा रात्रि दो बज के सैंतीस मिनट पर, चंद्रास्त होगा चार बज के चार मिनट पर। चंद्रमा रहेगा मेष राशि में। आज का जो शुभ मुहूर्त है वो ग्यारह बज के संतावन मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के बावन मिनट तक रहेगा। राहु काल है तीन बज के चौवन मिनट से लेकर के पाँच बज के अड़तीस मिनट सायंकाल तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है मेष राशि में। तो जब चंद्रमा मेष राशि में हो तो व्यक्ति काफी इमोशनल हो जाता है, दृढ़ निश्चयी होता है और अपने टर्म एंड कंडीशन पर काम करता है। तो आज का दिन आपके लिए अति शुभ है, उत्तम है। पूरी ऊर्जा लगा के अपने टास्क के तरफ, टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करिए, आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी। राहु काल में कोई भी नए कार्य की शुरुआत न करें, नहीं तो आपको दिक्कत होगी। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य फलीभूत होता है। तो यदि आप कोई घर लेना चाहते हैं, प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, व्यापार करना चाहते हैं या किसी शुभ कार्य के लिए कुछ नया कार्य करना चाहते हैं, जो भी कार्य करना चाहते हैं अच्छा, उसके लिए शुभ मुहूर्त में ही कार्य करना आपके लिए अच्छा रहेगा। दिशाशूल में यात्रा करने से परहेज करें, क्योंकि दिशाशूल में यात्रा करने से बचना चाहिए। लेकिन लगता है कि लंबी दूरी की यात्रा है और आपकी यात्रा पूर्व निर्धारित है, तो आप एक दिन शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें, आपका यात्रा शुभद हो जाएगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम नमो भगवते श्री हनुमते नमः। यह जो महामंत्र है संकट मोचन श्री हनुमान जी का है। यदि आप अपने को संकटों से घिरे हुए पा रहे हैं, आप परेशान हैं, लगता है कि आपकी परेशानी दूर नहीं हो रही है, तो आप हनुमान जी की शरण में जाइए, इस महामंत्र का जप करिए, आप देखेंगे कि आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी और हनुमान जी की कृपा से आपके सारे कार्य संपन्न होंगे। यदि आपकी कुंडली में मंगल ग्रह अगर ठीक नहीं है और मंगल के वजह से या शनि की वजह से आपको दिक्कत हो रही है, ऐसे परिस्थिति में इस महामंत्र का जप करना आपके लिए अति शुभद रहेगा, सुखद रहेगा और आपकी चतुर्दिक परेशानियां दूर होंगी और आपका मार्ग निष्कंटक हो जाएगा।